Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. Video हम डिस्कस करने वाले हैं मेजर्स ऑफ मनी सप्लाई, मुद्रा आपूर्ति के माप, दोनों ही लैंग्वेजेस में डिस्कस करेंगे। तो आप लोग इस रिक्वेस्ट है एक बार मेरे को 101 का जो है क्वेश्चन पेपर आप लोग मेल कर जी कर दीजिए। मेरी ईमेल आईडी है SHIVclasses1404@gmail.com। तो किसी भी स्टूडेंट ने अभी तक मेल नहीं किया है मुझे, पीडीएफ फॉर्मेट में मेल कर दो, हिंदी इंग्लिश दोनों में, ताकि मुझे पता लग जाए एग्जाम कैसा था, क्योंकि फीडबैक यही आ रहा है टफ था, टफ था, टफ था। तो मेरे को थोड़ा आइडिया लग जाएगा कि कैसे इस बार जो है चेंज हुआ है पैटर्न, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं कि क्या है। पहले हमें मनी सप्लाई पता होना चाहिए। मनी सप्लाई का मतलब क्या है, वो टोटल अमाउंट, अ, जो, अ, अवेलेबल होती है कंट्री के अंदर इकॉनमी एक, एक पर्टिकुलर टाइम पे, किसी भी टाइम पे जो अमाउंट ऑफ मनी जो अवेलेबल होती है उसे हम क्या कहते हैं, मनी सप्लाई कहते हैं। इसमें कैश, कॉइन और कोई भी ईजिली एसेसेबल जो डिपॉजिट होता है इंडिविजुअल और बिजनेस का, जो यूज़ हो सकता है स्पेंडिंग और सेविंग के लिए, वो सब किसके अंदर आता है, मुद्रा आपूर्ति के अंदर आता है, मनी सप्लाई के अंदर आता है। सेंट्रल बैंक के पास पावर होती है, सेंट्रल बैंक इंडिया का कौन सा आरबीआई है, कि वो इन्फ्लुएंस करे मनी सप्लाई को, किसके थ्रू, जो उसकी मॉनेटरी पॉलिसी है। मॉनेटरी पॉलिसी को भी हम डिस्कस करेंगे, कोशिश करूँगी अपलोड कर दूँगी, कल आप लोग का एग्जाम है, ठीक है। कि, अ, मॉनेटरी पॉलिसी के, अ, अ, कि भाई किसको कितनी मनी सप्लाई होनी चाहिए मार्केट के अंदर, की मनी सप्लाई कम करनी है, ज़्यादा करनी है, तो सेंट्रल बैंक के जो है वो इन्फ्लुएंस करता है मनी सप्लाई को। वो, अ, भाई अपने स्पेसिफिक इन्फ्लेशन हो रहा है ज़्यादा तो मनी सप्लाई को कंट्रोल किया जाएगा, रोका जाएगा। और अगर इन्फ्लेशन नहीं है, ठीक है, डिमांड कम हो रही है, तो लोग, अ, मनी सप्लाई को इंक्रीज़ किया जाएगा ताकि लोगों के हाथ में पैसा है वो ज़्यादा से ज़्यादा डिमांड करे। तो इंडिया के अंदर जो मनी सप्लाई के मैनेजमेंट है वो किसके द्वारा किया जाता है, आरबीआई के द्वारा किया जाता है, जो इंडिया का सेंट्रल बैंक है। तो आरबीआई इंश्योर करता है मनी सप्लाई को कि कैसे कंट्रोल करना है और मेंटेन करके रखनी है इकोनॉमिक स्टेबिलिटी, क्योंकि ज़्यादा मनी सप्लाई भी बेकार है, क्योंकि जितनी ज़्यादा मनी सप्लाई की जाएगी उतना ज़्यादा लोगों के हाथ में पैसा होगा, और पैसा होगा डिमांड होगी, डिमांड होगी तो इन्फ्लेशन होगा। तो ये सब चीज़ जो आरबीआई इंश्योर करके रखता है, देख रेख करता है कि कितनी मनी सप्लाई होनी चाहिए मार्केट के अंदर में। तो मेजर बात करें मनी सप्लाई के, यहाँ पे चार हमारे मेजर होते हैं, ठीक है, एम वन, एम टू और एम थ्री, ठीक है, चार एम मेजर होते हैं यहाँ पे। तो चारों का, चारों के अंदर क्या-क्या चीज़ें आती है वो हम आप देखते हैं। तो एम वन जिसको हम नैरो मनी बोलते हैं, इसके अंदर क्या-क्या होता है, एम, एम वन किसके इक्वल होता है, C plus D plus C B. C मतलब करेंसी, जो लोगों के हाथ में जो daily use physical money like coin, bank notes, ठीक है, कॉइन, ये सब चीज़ें जो हैं किसके अंदर आते हैं। सर्कुलर भाई थ्योरी आपके सामने मैं कोशिश कर रही हूँ शॉर्ट में समझाऊँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपलोड कर सकूँ। और कुछ लोग बोलते हैं कि मैम आप बहुत ज़्यादा तेज़ बोलते हो, जल्दी बोलते हो, स्पीड में बोलते हो। अ, यूट्यूब के अंदर ऑप्शन होता है, आप, अ, जो वीडियो को है स्लो कर सकते हो। मेरी स्पीड स्लो नहीं हो सकती, ठीक है, स्लो करूँगी ना, थ्योरी है, आप लोग बोर होने लग जाओगे, बहुत धीरे धीरे पढ़ाऊँगी। तो मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझा सकूँ। तो आप लोग स्पीड को कम कर सकते हैं, यूट्यूब में ऑप्शन होता है, आप लोग को पता होगा, तो आप अपनी अ, जो है मेरी वीडियो की जो, अ, स्पीड है वो स्लो कर लेना, ठीक है, जिन्हें लगता है कि मैं ज़्यादा तेज़ पढ़ाती हूँ। फिर आता है डिमांड डिपॉजिट। डिमांड डिपॉजिट वो डिपॉजिट होते हैं जो भाई, अ, कन-, अ, कस्टमर जो, अ, बैंक में जो जमा कराता है पैसा और उसे कभी भी डिमांड करने पर निकाल सकता है। फिर आता है अदर डिपॉजिट, जो सेंट्रल बैंक के साथ अदर डिपॉजिट होते हैं।
वो इसके अंदर आते हैं। तो ये ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है। कमर्शियल बैंक जो है इसको की रख, रखता है, ठीक है, इस मनी को अकाउंट में सेंट्रल बैंक के साथ। ये डायरेक्टली एसेसेबल नहीं होते पब्लिक के लिए, ठीक है, पब्लिक के लिए नहीं है। इसमें किसका रोल है कि सेंट्रल बैंक का रोल है, इंटीग्रल पार्ट है मनी सप्लाई का, ठीक है। ये इंश्योर करके रखता है कि बैंक कि वो अपनी फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा कर सके, ठीक है, फाइनेंशियल सिस्टम स्टेबल को, को स्टेबल रख सके, ठीक है। ये वो डिपॉजिट है कि किसके साथ, कि जो बैंक जो है किसके साथ रखते हैं, सेंट्रल बैंक के साथ जो अपना पैसा रखते हैं, ठीक है, कि कर जब ज़रूरत पड़े तो उसको निकाल सकें और उसका इस्तेमाल कर सकें। फिर आता है एम टू, एम टू में एम वन इंक्लूड होता है और जो डिपॉजिट होती है post office saving bank account के अंदर वो एम थ्री, जिसको हम ब्रॉड मनी भी बोलते हैं, तो उसमें ब्रॉड मनी भी लिख लेना। इसमें एम वन होता है नेट टाइम डिपॉजिट, ठीक है, जो फिक्स डिपॉजिट होते हैं कमर्शियल बैंक के अंदर वो, ठीक है। एम फोर में एम थ्री आता है और जो टोटल डिपॉजिट होती है पोस्ट ऑफिस की other than in the form of national saving certificate, national saving certificate को छोड़कर बाकी जितनी भी टोटल डिपॉजिट होती है पोस्ट ऑफिस के अंदर, ठीक है, चाहे वो सेविंग अकाउंट्स में है, फिक्स्ड अकाउंट में है, ठीक है, जो फिक्स्ड डिपॉजिट होते हैं एफ डी आर डी ये सब जो कराई जाती हैं, उनके अलावा, ठीक है, वो सारी आती है सिर्फ किसको छोड़ के, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट को छोड़ के, ठीक है। अब नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट क्या होता है वो भी मैंने आप लोगों को यहाँ बता दिया है, ठीक है। आप एग्जाम में लिखना चाहें तो इसे लिख सकते हैं, बाद में आप लिख देना। नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट क्या होता है, एक सेविंग बॉन्ड स्कीम है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा लाई गई है, जिसे एनकरेज, किसके लिए एनकरेज करने के लिए, किनको बढ़ाने के लिए, जो मिडिल इनकम इन्वेस्टर हैं उनको, कि वो इन्वेस्ट करें, ठीक है, तो वो इन्वेस्ट करें अपना पैसा, और इसमें उनको टैक्स बेनिफिट भी मिलता है। कौन से सेक्शन के अंदर, एटी सी जो इनकम टैक्स एक्ट है 1961, ये स्कीम जो है आप इजीली अवेलेबल है, किसी भी आप पोस्ट ऑफिस ब्रांच से जो है करा सकते हैं, ठीक है, ये जो स्कीम है, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मनी मल्टीप्लाई करने वाले हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है। आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.